पचास क्वेश्चन डिस्कस कर लिया था। हम्म, कितने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे? पचास क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे। Matrix of cartilage is secreted by, यहां तक का डिस्कशन हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू मींस। अब आप देखिए जो कनेक्टिव टिश्यू हमने आपको पढ़ाया है इसमें कितने प्रकार के कनेक्टिव टिश्यू बताया था? तीन। कौन कौन से हैं? एक था कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर जो लूज था और डेंस था। दूसरा था कनेक्टिव टिश्यू स्केलेटन जिसमें बोन और कार्टिलेज। तीसरा था कनेक्टिव टिश्यू वैस्कुलर जिसमें ब्लड था और लिम्फ है। ठीक, अब क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं? Supportive connective tissue means tendon. अगला कह रहे हैं कार्टिलेज एंड बोन, फिर कह रहे हैं लिगामेंट, फिर कह रहे हैं ब्लड एंड लिम्फ। आपको मालूम है कि ब्लड और लिम्फ कोई सपोर्ट नहीं करता आपको, शरीर थोड़ा संभालता है आपका, संभालता है क्या? नहीं। आप कह रहे हैं कि टेंडन और लिगामेंट, अगर हम यहां पर देखो धर्म संकट है हमारे सामने, क्योंकि टेंडन और लिगामेंट ये दोनों सपोर्टिव टिश्यू होते हैं। अगर टेंडन फेल हो जाए तो आप खड़े नहीं हो पाएंगे सही से, आपकी मसल वर्क नहीं करेगी। इसी प्रकार से लिगामेंट क्या करता है, बोन को बोन से जोड़ता है और टेंडन मसल को बोन से। तो मसल और बोन का कोऑर्डिनेशन अगर नहीं है तो आप अपने पैरों पर खड़े नहीं हो सकते, ना चल सकते हैं, ये बात सही है। तो ये भी हो सकता है ऑप्शन में टेंडन भी, तो फिर लिगामेंट क्यों नहीं हो सकता, वो भी हो सकता है। तो कह रहे हैं कि इन दोनों को हटाइए, साफ साफ लिखा है कार्टिलेज और बोन, जहां कार्टिलेज और बोन होगी टेंडन फेंडन आते रहेंगे ये सब, है कि नहीं? तो कार्टिलेज और बोन पर देखो ऐसे निकालेंगे इस प्रश्न का उत्तर जैसे निकाला मैंने, तो ये हो जाएगा। Next, which of the following lacks the blood supply? Bone, connective tissue सभी में होते हैं, कार्टिलेज नन ऑफ these. ध्यान रहे कार्टिलेज के, अब देखिए सवाल गलत पूछा है इन्होंने, कार्टिलेज का जो पेरिकॉन्ड्रियम होता है उस तक ब्लड कैपिलरी होती है, लेकिन उसके मैट्रिक्स में नहीं होता, ये बता चुके हैं हम आपको। देखो जैसे मान लो ये कार्टिलेज है, है ना, तो ये इसका क्या है, पेरिकॉन्ड्रियम है, पेरिकॉन्ड्रियम है। आगे से इसमें क्या है, ये फाइबर्स हैं, और कौन है, सेल्स हैं, और क्या है, मैट्रिक्स है। तो खून की नली इसमें है, किसमें, पेरिकॉन्ड्रियम में, परंतु मैट्रिक्स में ब्लड सप्लाई नहीं होती। कार्टिलेज के मैट्रिक्स में कोई खून की नली नहीं होती, परंतु कार्टिलेज की जो कवरिंग होती है पेरिकॉन्ड्रियम, उसमें ब्लड सप्लाई होती है। अब डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया इन्होंने, क्या कहा है, कह रहे which of the following lacks the blood supply, तो ऑप्शन इसमें निश्चित रूप से कार्टिलेज पर ही जाएगा, ठीक, लेकिन कार्टिलेज का मैट्रिक्स में नहीं होता, लेकिन फिर भी मोस्ट अप्रोप्रिएट में इसके अलावा और कोई सही नहीं है। कह रहे हैं कि hyoid apparatus is composed of hyaline cartilage, fibrous cartilage, calcified cartilage and elastic. तो ये हाइलिन कार्टिलेज होता है। कहाँ पर होता है? हायड, जो आपकी बोन उसको टंग को संभालता है, किसको संभालता है? जीभ को साधता है, उसे कहते हैं। नेक्स्ट, कैल्सीफाइड कार्टिलेज जो होता है ये काफ़ी हार्ड होता है। कैल्सीफाइड कार्टिलेज जैसे फीमर में होता है, फीमर हेड पर, तो ये कैल्सीफाइड होता है। इसमें कैल्शियम का परसेंटेज बहुत अधिक होता है क्योंकि हाइड्रोक्सी एपेटाइट के क्रिस्टल्स होते हैं जिसका अवयव होता है कैल्शियम। तो जो कैल्सीफाइड कार्टिलेज होता है ये बहुत ही कठोर होती है कार्टिलेज। हार्डेस्ट कार्टिलेज की श्रेणी में आपसे पूछा जाएगा तो कौन होगा, तब इसको हम बोलेंगे, हाँ देखो हार्डेस्ट कार्टिलेज, हार्डेस्ट कार्टिलेज, जरा फैन चलाओ भाई, hardest cartilage it is calcified cartilage, calcified cartilage है ये। बहुत लाइट हो गई है वो, कुछ तो बुझाओ जरा, ये तो ब्लर कर दिया एकदम से हमारा स्क्रीन ही, बस सफ़ेद सफ़ेद हम भी दिख रहे हैं। नहीं, और, और कम करो, और कम करो लाइट, हाँ अब सही है, आया सही है, ठीक है, एकदम उजाला कर दिया था, बोर्डो सफ़ेद हो गया। हार्डेस्ट कार्टिलेज कैल्सीफाइड कार्टिलेज है ये, क्या है? कैल्सीफाइड कार्टिलेज है, ठीक। अब आपसे पूछेंगे कि इलास्टिक कार्टिलेज कौन होता है, तो इसको बोलते हैं येलो इलास्टिक कार्टिलेज। अगर एम्ब्रायोनिक कार्टिलेज पूछेंगे तो क्या बताओगे? एम्ब्रायोनिक कार्टिलेज क्या बताएँगे? हाइलिन कार्टिलेज, हाइलिन कार्टिलेज होता है ये एम्ब्रायोनिक, सबसे पहले यही बनता है बॉडी में, सबसे पहले यही बनता है, हार्डेस्ट कार्टिलेज। लिख लिया। Next question, tendons are made up of. Tendons में कोलेजन केवल होता है, इलास्टिन नहीं होता। ये व्हाइट फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू होता है। कौन? टेंडन। टेंडन किस प्रकार का कनेक्टिव टिश्यू है? तो टेंडन जो होता है it is white fibrous Dense regular connective tissue होता है ये, डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू होता है। White fibrous dense regular connective tissue जिसको टेंडन कहा जाता है। और yellow fibrous dense regular connective tissue कौन होता है? लिगामेंट। लिगामेंट कैसा होता है? लिगामेंट में केवल इलास्टिन प्रोटीन होता है येलो कलर में, तो इसको बोलते हैं yellow fibrous dense regular connective tissue कहते हैं इसको, ठीक है। लिगामेंट को yellow fibrous dense regular connective tissue होता है, याद रखेंगे। Next, intervertebral disc are composed of hyaline cartilage, elastic, ये फाइब्रस कार्टिलेज होता है। इंटरवर्टिब्रल डिस्क, देखो ये जो हमारी वर्टिब्री होती है ना, अब यहीं से दूसरी लगी है। अब इस कार्टिलेज और इस कार्टिलेज के इसमें बीच में, वर्टिब्री के बीच में यहां जो कार्टिलेज है, this one intervertebral disc, दो वर्टिब्री के बीच में जो है वो व्हाइट फाइब्रस कार्टिलेज होता है। कौन सा होता है? White fibrous cartilage, strongest cartilage होता है। व्हाइट फाइब्रस कार्टिलेज कैसा होता है? हम्म, इसमें केवल कोलेजन होता है। White fibrous cartilage, fibrous cartilage ये कौन होता है? It is strongest cartilage, strongest cartilage होता है ये। लिख लिया, क्या है? स्ट्रांगेस्ट कार्टिलेज है। उस पर जाली वाला डोर बंद करो, नहीं तो अभी मॉस्किटो आएंगे, क्योंकि आप लोग आते हो उसको बंद नहीं करते हो, बाद में यही आती हैं निहारिका, और मॉस्किटो घुस जाते हैं शाम को, आने का बहुत होता है इनका। हालांकि आज हमने नीचे ये सब लगाया था, कॉयल लगाया था, भग जाए इसमें से, तो डोर खुला रहता है, चले आएंगे। हम्म, स्ट्रांगेस्ट कार्टिलेज हो गया। Next, ligament is made up, आप अभी बताया था, येलो इलास्टिक कार्टिलेज होता है वो, yellow elastic connective tissue. Tendon is made up of fibrous tissue होता है, सही है। कनेक्ट बोन विद मसिल, ये भी सही है। कनेक्ट बोन विद बोन, ये गलत है, ठीक है, तो इसमें दो सही हैं। टेंडन के बारे में अगर पूछा जाए तो पहली बात ये white fibrous dense regular connective tissue है, स्ट्रांगेस्ट कनेक्टिव टिश्यू है कौन? टेंडन, मजबूत बहुत होता है, जहां कोलेजन होगा, ये कमर में बंधी हुई जो बेल्ट है ना, लेदर की है ये, इसमें कोलेजन ही तो है जो इसकी मजबूती का, का जो है वो है। और घोड़े की काठी, लेदर की होती है ना सैडल, तो उसमें भी क्या होता है, कोलेजन होता है। चमड़ा खींचो पकड़ के, इसे इसे खींचो। सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, मैं परदेसी घर वापस आया। सावन के झूलों में जो वो रस्सी होती ना, कभी-कभी लेदर की बनी होती है, टूटता नहीं, बहुत मजबूत होता है, है कि नहीं? आपका जूता, लेडीज़ का पर्स, है कि नहीं? तब मोबाइल केस, ये सब लेदर के, रेडियो का कैबिनेट, ये सब किसके होते हैं? सब लेदर के होते हैं, बहुत मजबूत, because of collagen. हाँ, जहाँ कोलेजन मजबूती वहीं पर है। अगला है bones and blood are origin पूछ रहे हैं, बोन और ब्लड दोनों मीजोडर्मल होते हैं, ठीक है। Bones of old person are brittle and fracture more rapidly because they contain more lacuna, organic matter, inorganic matter, bone marrow. Inorganic matter calcium phosphate अगर बोन में ज़्यादा हो जाए तो हड्डियाँ ब्रिटाइल हो जाती हैं और जल्दी टूट जाती हैं, हल्का झटका लगने पर खट्ट से टूट जाएंगी, ठीक है। हाथ जेब में रखो साहब, इस उम्र में हड्डियाँ टूटती हैं तो जुड़ती नहीं है। क्यों? इसलिए क्योंकि वो ज़्यादा मिनरलाइजेशन हो जाता है उसका, ज़्यादा मिनरल डिपॉजिट हो जाता है। कैल्शियम फॉस्फेट का ज़्यादा डिपॉजिशन बोन में होने से बोन की भंगुरता बढ़ जाती है। हिंदी में कहते हैं भंगुर होना, इंग्लिश में कहते हैं ब्रिटाइल होना। The process of bone formation it is known as calcification. क्या कहते हैं? ऑसिफिकेशन। क्या कहेंगे? हाँ, process of bone formation is known as ossification. ये हम क्वेश्चन इसलिए डिस्कस कर रहे हैं कि जो एनसीईआरटी का हिस्सा ना हुआ इसी में आ जाए, है कि नहीं, आपका रिवीजन होता जाएगा। अगला, matrix of bone is arranged in as a thin plates lamellae, not in concentric layer. Matrix forms the ground substance, none of the above. Matrix of bone is arranged in a thin plates lamellae. अगला कह रहे हैं कि not in concentric layer, matrix forms the ground substance. अब देखो एक ही चीज, लेकिन क्वेश्चन बहुत ही एम्बिगुअस हो गया है। ये कह रहे हैं कि matrix of bone is arrange, तो आप उसका अरेंजमेंट पूछ रहे हैं और ऑप्शन में दे रहे हैं matrix forms the ground substance, तो ये अरेंजमेंट थोड़ा है, कोई मतलब ही नहीं उससे। अब हमको दो में चुनाव करना है। एज थिन प्लेट्स लैमिली गलत है, ये कंसेंट्रिक लेयर में अरेंज होता है, लेकिन दूसरे ऑप्शन में कह रहे हैं नॉट इन कंसेंट्रिक लेयर, तो इसमें से कोई सही नहीं है, इसलिए नन ऑफ the above, वो भी ऑप्शन में है, तो नन ऑफ the above हो जाएगा। ठीक, अब काफ़ी लोग नहीं समझ पाए होंगे कि ये लैमिली क्या चीज़ होती है। कितने लोग नहीं जान पाए? ढेर सारे लोग नहीं जान पाए कि ये लैमिली क्या होती हैं। मिटाएं इसको। What are the lamellae, समझिए।
ये लैमिली क्या होते हैं, ध्यान दीजिए। लेकुना तो पता है ना, लेकुना पता है कि नहीं? कौन है? जस्ट ए मिनट यार, इसी टाइम आ जाते हैं ये सब।
हाँ हाँ
कवर करता है लेकिन ऑस्टियोसाइट का ऑस्टियोब्लास्ट मेच्योर हो जाता है।
और ये पूछे लैमिली पूछे हैं the lacuna जो लैकुना होता है फॉर्म करता है लैमिली का।
यही लेकुना जो होता है लैमली का फॉर्म करता है, पट्टी पट्टी बना देता है, वही लैमली का लैमली मतलब पट्टी होता है। ये एक लैकुना का फॉर्म ये पूरा एक लैमली है। ओह अच्छा, ये एक लैमली है, ढेर सारे लैकुना जो मिल जाते हैं तो एक लैमली होता है। ये लैमली पूरा घेरा होता है। तो लैकुना कैनाकुलाई के द्वारा दूसरे लैकुना से कनेक्ट होते हैं ना, और ढेर सारे लैकुना एक दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं, वही लैमली का फॉर्मेशन करते हैं।
हाँ जी देखिए, आपको पता है कि जो बोन की सेल्स होती हैं वो इनमें, जैसे ये ऑस्टियोब्लास्ट है तो ये डिवाइड करती हैं और आके इसमें भर जाती हैं। अब ये जो ऑस्टियोसाइट्स होती हैं वो ये हैं, ये है, ये ऑस्टियोसाइट्स हैं। अब यहां पर क्या होता है कि जिस चैम्बर में बंद है ये लैकुना है, ये लैक्यूना है, ठीक, और इसमें ये ऑस्टियोब्लास्ट थी, कौन सी सेल है ये? ये ऑस्टियोब्लास्ट है। ऑस्टियोब्लास्ट डिवाइड होके मेच्योर होगी तो ऑस्टियोसाइट कहलाएगी। अब ये सेल जो इसमें है ये कौन सी सेल है? ऑस्टियोसाइट है। ऑस्टियोसाइट किस में बैठा हुआ है? लेक्यूना में। और इसको हम इसके साथ अटैच कर देते हैं। और अटैचमेंट कैसे होता है? तो ये नली होती है, ठीक है। इस नली को हम नाम देते हैं कैनालिकुली। ये कैनालिकुली है और इसके साथ अटैच्ड जो है ये दूसरी सेल इसमें बैठी हुई है।
अब देखिए इसका भी अटैचमेंट इस लेकुना का इसके साथ है, कैनालिकुली के साथ। ये क्या है? अब इसमें देखो ये सेल इसके साथ लेटरल प्रोसेस से कनेक्ट है, ये है। इस सेल को हम इसके साथ कनेक्ट कर रहे हैं, ये हो गए। अब इस सेल को इसके साथ, इस सेल को इसके साथ, ऐसे इस तरह से ऐसे ये कनेक्ट हो गई दूसरे से। ये जो स्फेरिकल स्ट्रक्चर यहाँ पे बन रहा है, इन्हीं को हम लैमिली कहते हैं। क्या कहते हैं? This whole the structure is known as lamella. और कौन सा लैमिला है ये? कंसेंट्रिक लैमिला है। बोन की जो ग्रोथ होती है इसी प्रकार की लैमिली बनाकर होती है। तो ये छोटे-छोटे चैम्बर होते हैं जिनको लेक्यूना कहा जाता है। इसी लेकुना के अंदर एक लेकुना में एक ऑस्टियोसाइट होती है। तो ऐसे सब एक दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं। तो एक ये कंसेंट्रिक रिंग में बोन की ग्रोथ होती है। आप समझ गए होंगे कि लैमिला क्या है। ये पूरा स्ट्रक्चर जो स्फेरिकल है इसको क्या बोलेंगे? लैमिला। ऐसे ढेर सारी लैमिला होती है, ऐसे ऐसे लैमिला होती हैं और इस प्रकार बोन की ग्रोथ होती है। इसमें से एक लैमिला का स्ट्रक्चर हमने आपको समझाया कि लैमिला में क्या होता है कि ये लेकुना होते हैं, लेकुना को जोड़ने वाली नली का नाम कैनालिकुली होता है और इसी में ऑस्टियोसाइट अपने लेटरल प्रोसेस की मदद से बगल वाले ऑस्टियोसाइट से कनेक्ट होती हैं। राइट, सबको समझ में आ गया कि ये लैमिला क्या होता है? ठीक है, अब जो पहले से पढ़े थे ठीक है, उनका रिवीजन हो गया, जो नहीं पढ़े थे वो नई बात जान गए। चलिए नेक्स्ट करेंगे, in the body the membrane surrounding the bone is known as. Bone को सराउंड करने वाली मेम्ब्रेन का नाम पेरीऑस्टियम है, राइट। कह रहे calcium phosphate is the principal chemical constituent of mammalian bone, fibrous cartilage, elastic cartilage, hyaline cartilage. तो ये मैमेलियन बोन का होगा, ठीक है, हाँ, calcium phosphate. Erythropoiesis in foetus occurs in, foetus में आरबीसी का निर्माण कहां होगा? तो ऑप्शन है बोन मैरो बना नहीं होता उसमें, स्प्लीन, लीवर, लिम्फ नोड। अब देखिए इसमें गलत सवाल पूछ लिया है, स्प्लीन में भी होता है, लीवर में भी होता है, लेकिन स्प्लीन में बाद में होता है, लीवर में पहले होता है, तो इसलिए ऑप्शन में लीवर आएगा। और इसमें मीजनकाइम सेल होती है यॉक सैक की, तो उससे पहले वो आ जाता, मीजनकाइम सेल होती, ठीक है। अगला, serum is whole blood. Serum क्या है? अब आपको मालूम है कि ब्लड का जब क्लॉटिंग हो जाता है तो बचा हुआ जो येलो कलर लिक्विड होता है उसको सीरम कहा जाता है, ठीक। यानी कहने का मतलब plasma minus clotting factor equals to serum, ठीक। सुनिए ध्यान से, तो कह रहे हैं कि होल the blood बिल्कुल गलत है। अगला कह रहे हैं ब्लड माइनस क्लॉटिंग फैक्टर, यही सही है। अगला कह रहे हैं प्लाज्मा माइनस क्लॉटिंग फैक्टर, हाँ प्लाज्मा माइनस क्लॉटिंग फैक्टर, इसलिए कि ब्लड माइनस क्लॉटिंग फैक्टर करेंगे तो फिर ब्लड भी आ जाएंगे, आरबीसी डब्ल्यूबीसी भी आ जाएंगे, ठीक है, हाँ।
तो जब ब्लड क्लॉट करता है तो क्या हो जाता है? देखिए प्लाज्मा क्या चीज है? प्लाज्मा को हम कहेंगे plasma is the fluid in which blood corpuscles are suspended. Serum क्या होता है कि serum is the liquid formed just after the clotting of blood. तो जब ब्लड क्लॉट कर जाता है तो क्या बचता है? उसमें से क्लॉटिंग फैक्टर माइनस हो जाता है। तो ये बिल्कुल सही है, blood minus clotting factor equals to serum. ठीक है, हाँ, blood minus clotting factor equals to serum, क्योंकि ब्लड क्लॉट करके क्लॉटिंग फैक्टर अलग हो जाएगा।
प्लाज्मा विदाउट क्लॉटिंग फैक्टर है।
हम्म, एनसीईआरटी पढ़ रहे हो ना, तो अगर प्लाज्मा विदाउट क्लॉटिंग फैक्टर तो आरबीसी डब्ल्यूबीसी सीरम में रखेंगे क्या?
तो प्लाज्मा विदाउट क्लॉटिंग तो उसी को सीरम बोलते हैं क्या?
डेफिनेशन में ये लिखा गया है कि प्लाज्मा जो होता है, plasma is the liquid in which the blood corpuscles are suspended. ठीक है, वो तो एनसीईआरटी की लैंग्वेज इसलिए हमने पहली बार बताया कि आपको plasma minus clotting factor equals to serum लिखा है ना। हाँ, वो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो ब्लड लेंगे उसको। फिलहाल एनसीईआरटी के रिस्पेक्ट में पूछा जाएगा, इसलिए पहली बार हमने बताया कि प्लाज्मा माइनस क्लॉटिंग फैक्टर। हाँ, next, which of the following is absent in plasma of mammalian blood? Mammal के ब्लड में which of the following is absent in plasma of mammalian blood? अब आपको पहले ये ध्यान रखो प्लाज्मा में पाया क्या जाता है। दो चीजें होती हैं, एक प्लाज्मा में सस्पेंडेड मटेरियल होता है। अब प्लाज्मा में सस्पेंडेड मटेरियल में 92% पानी होता है, 8% में से 7% प्रोटीन होता है, बचा 1% उसमें रेस्पिरेटरी गैसेज होती हैं, एंजाइम्स होते हैं, डिफेंस मटेरियल्स होते हैं, कोलेस्ट्रॉल होता है, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। ठीक, आप कह क्या रहे हैं क्वेश्चन में? करें alpha beta and gamma globulin plasma में मैमल में नहीं होते, बिल्कुल गलत है। अल्फा बीटा और गामा ग्लोबुलिन पाए जाते हैं। क्यों? कितने प्रकार के प्रोटीन होते हैं? 4% एल्ब्यूमिन होता है, 2.5% आपका कौन होता है? ग्लोबुलिन होता है, और 0.3% फिब्रिनोजन होता है, और 0.3% प्रोथ्रोम्बिन होता है। ठीक, ये कॉम्पोजिशन है। तो ये तो सब पाए जाते हैं। अगला कह रहा है कि प्रोथ्रोम्बिन नहीं होगा, होगा, बिल्कुल सही है। अगला कह रहे हैं ब्लड सेल्स, सही है। कह रहे हैं कि फिब्रिनोजन एंड इनऑर्गेनिक आयंस, ये नहीं पाए जाते। आप कह रहे हैं कि which of the following is absent in plasma of mammalian blood? Alpha beta and gamma globulin सभी पाए जाते हैं, प्रोथ्रोम्बिन होता है, ब्लड सेल्स भी होती हैं, फिब्रिनोजन एंड इनऑर्गेनिक आयंस।
ब्लड सेल नहीं सर, इसमें आरबीसी नहीं होता।
हम्म
ब्लड में तो आरबीसी भी एक होता है ना, आरबीसी बोल दिया सर आरबीसी माइनस होता है ना प्लाज्मा उसमें, प्लाज्मा में।
हम्म वो लिम्फ होता है, वो लिम्फ होता है, ब्लड नहीं होता, वो वो लिम्फ होता है। सवाल टेक्निकल नहीं लग रहा है ये, क्योंकि देखिए plasma is the fluid in which the blood corpuscles are found suspended.
तो ब्लड वही है उसमें भाई, जब जिस हमारे ब्लड में आरबीसी नहीं होता क्या होता है? कहाँ होता है? प्लाज्मा में। हमारे ब्लड में डब्ल्यूबीसी नहीं होता क्या होता है? कहाँ होता है? प्लाज्मा में। हमारे ब्लड में प्लेटलेट नहीं होता क्या होता है? कहाँ होता है? ब्लड प्लाज्मा में होता है। हमारे ब्लड में प्लाज्मा प्रोटीन नहीं होते क्या होते हैं? कहाँ पाए जाते हैं? प्लाज्मा में। सब तो हैं। एंटीबॉडी भी प्लाज्मा में होता है, बीटा ग्लोबुलिन, ये gamma globulin, alpha beta and gamma globulin लिखा गया है। अल्फा ग्लोबुलिन और बीटा ग्लोबुलिन आयन कैरियर होते हैं। तो let me see this question, otherwise this will be wrong question. ठीक है, मैं इसे देख लूं फिर बताऊं इसमें क्या जानना चाह रहे हैं। एकदम अजीब सवाल पूछ लिया है। अगला है कि plasma is an example of muscle tissue, epithelial tissue, nervous tissue, connective, ये कनेक्टिव टिश्यू। ठीक, अब कायदे से प्लाज्मा जो है क्या है, ये केवल मैट्रिक्स होता है, टिश्यू नहीं, इनको ब्लड पूछना चाहिए। यहाँ भी गलत पूछ रहे हैं। प्लाज्मा टिश्यू थोड़ो है, ब्लड टिश्यू है। कहीं लिखा है क्या प्लाज्मा टिश्यू होता है? अब गुरुजी पूछे हैं सवाल कि प्लाज्मा is the tissue, का है टिश्यू भाई? प्लाज्मा कौन सा टिश्यू है? ठीक है, क्वेश्चन डिस्कस करने में प्यास लगती है, बोलना बहुत पड़ता है। हम्म, प्लाज्मा, हाँ टिश्यू नहीं है ये। चलिए आगे चलिए। Which of the following substance if introduced in the blood stream would cause coagulation at the site of its introduction? आप कह रहे हैं dicumarol, hirudin, heparin and thromboplastin. Which of the following substance if introduced in the blood stream would cause coagulation at the site of its introduction? Heparin, heparin already blood में होता है, एंटीकोआगुलेंट होता है तो काम करेगा नहीं। हिरुडिन एंटीकोआगुलेंट होता है, इसमें कोआगुलेंट थ्रोम्बोप्लास्टिन है, यही सही है। एक्सट्रिंसिक फैक्टर माना जाएगा और ब्लड को कोआगुलेट करा देगा। एक्सट्रिंसिक है, बाहर से सप्लाई कर रहे हैं, थ्रोम्बोप्लास्टिन एक्सट्रिंसिक फैक्टर की तरह काम करेगा। Next, which of the following type of cell lack the nucleus? RBC. Next, RBCs that lack nuclei when they are mature present in frog, lizards, man, birds. RBCs that lack nuclei when they are mature. कहने मैच्योरेशन पर न्यूक्लियस नहीं होता, मैमेलियन आरबीसी है। अब इसमें देखो सभी एनिमल दिए गए हैं, इसमें मनुष्य मैमल है, बाकी सब एम्फीबिया और लिजर्ड वो हैं। In man the number of RBC per cubic mm, ठीक है, पाँच से साढ़े चार, साढ़े चार से साढ़े पाँच मिलियन होता है। Which of the following is compound alveolar gland? Gastric gland, parotid, salivary gland, mammary glands of prototherians, sebaceous glands. Alveolar gland जो होती हैं सीबेसियस हैं, ठीक है, क्योंकि जो मिल्क ग्लैंड्स होती हैं या म्यूकस ग्लैंड, वो क्या नाम है, स्वेट ग्लैंड, ये क्वाइल्ड ट्यूबुलर होती हैं, तो ये एल्वियोलर यही होंगी। कौन? Sebaceous glands. Sebaceous glands alveolar होती हैं।
लेकिन ये हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया है structure of gland, shape of gland के आधार पर। केवल इतने ही बताया, ट्यूबुलर, एल्वियोलर, दो तीन एग्जाम्पल बताया है। तो एल्वियोलर में यही आ जाएगी sebaceous gland. Which of the following cell do not exhibit phagocytic activity? Monocyte जबरदस्त फाइगोसाइटिक एक्शन है इसमें। न्यूट्रोफिल मार के खा जाती है। मैक्रोफेजेज जबरदस्त नामे पड़ा है, मैक्रो माने बड़े साइज की, फाइजी माने फाइगोसाइट सेल। करें बेसोफिल बेचारी, ये एलर्जी कराती है, हिस्टामिन सेक्रेट करती है, फाइगोसाइटोसिस नहीं, तो इसमें बेसोफिल हो जाएगा। Which of the following layer is responsible for the difference in the body contours of male and female? ये सवाल पूछ रहे हैं कि जो बॉडी का शेप होता है मेल और फीमेल में, मेल और फीमेल में बॉडी का शेप कैसा होता है? हम्म? पुरुष में कैसा होता है? क्या कह रहे हैं बता, हैं?
नहीं पता
क्या डिफरेंस है पुरुष और स्त्री के शरीर में? पुरुष का जो शेप होता है वो ये शेप होता है, शोल्डर चौड़ा होता है, ये होता है, इसको वी शेप कहते हैं। ये शोल्डर चौड़ा होता है, ऐसा शेप होता है वी के आकार का। स्त्री में कैसा शेप होता है? हम्म, इसमें ये शेप होता है, ये शेप होता है, ये फीमेल की बॉडी है, ऐसा डम्बल शेप, गुस्साना नहीं, ये डम्बल शेप होता है। डम्बल का मतलब ये हो गया कि ऊपर भी वाइड है और पेल्विक रीजन से नीचे भी वाइड है और कमर कम है। अब यहाँ देखेंगे पेल्विक रीजन में, अब यही सवाल पूछ रहा है कि बॉडी का जो ये कंटूर है ये किस वजह से है, तो it is because of panniculus adiposus. Panniculus adiposus क्या होता है? ये फैटी टिश्यूज होते हैं, चर्बी जमा होती है कमर के निचले हिस्से में, ठीक है ना, ये है। और ये किस कारण से होता है, कौन सा हार्मोन है इस तरीके की बॉडी बना देता है फीमेल में? तो ये एस्ट्रोजन होता है, एस्ट्रोजन, यस, हम्म, एडिपो एस्ट्रोजन होता है। Proportionate deposition of fat in the body, it is the function of estrogen. और इसीलिए फीमेल का जो कंटूर होता है वो डम्बल शेप हो जाता है, इस तरह जो हम आपको दिखा रहे हैं। और पुरुष में क्या होता है, शोल्डर और सीना चौड़ा होता है, कमर पतली तो फिर नीचे तक पतली होती जाती है, ठीक है। ये शेप होता है पुरुष का, तो ये शेप पुरुष का होता है, ये फीमेल का होता है, ठीक है। पढ़े भी नहीं होंगे कभी कहीं पर। सवाल देखो पूछ रहे हैं, डिस्कशन किया था मैंने, एस्ट्रोजन हार्मोन पढ़ा रहे थे तो फीमेल की बॉडी बताया था शेप क्या होता है। जो जो बोल गए <laughs> सब क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए कह रहे हैं डिस्कशन में जो बता रहे हैं जाने रहो, नहीं तो सब कभी कभी समझो गुरुजी बकवास कर रहे हैं, तो पता लगता है कभी कभी तमाम सवाल ऐसे आ जाते हैं, हम ऐसे ऐसे लंतरानी बताते रहते हैं, इधर उधर की बात करते रहते, पता सवाल वही मसे आ जाता है। तो कह देंगे कि इस प्रकार का सवाल गुरुजी क्यों पढ़ाएँगे? अब देखो पूछा गया है, क्वेश्चन आया है ये। हम्म।
तो कह रहे हैं which of the following layer is responsible for the difference in the body contours of male and female. Plasma membrane सवाल पैदा नहीं होता। पेनिकुलस एडिपोसस, ये चर्बी जो डिपॉजिट होती है बॉडी में वो है। अगला है बेसमेंट मेम्ब्रेन, कोई सवाल ही नहीं, एपिथेलिया का है। और कैनालिकुली अभी हमने आपको बताया वो लैमिली होता बोन में, उसका कोई मतलब ही नहीं। तो बॉडी का जो कंटूर होता है वो चर्बी जो डिपॉजिट होती है शरीर में वो डिसाइड करती है। अगर डेड बॉडी आप जलाते हैं तो, तो पुरुष में डेड बॉडी का कौन सा पोर्शन सबसे देर में जलता है? वो होता है चेस्ट, शोल्डर और चेस्ट भी बहुत देर तक जलता रहता है, क्योंकि यहाँ माल ज़्यादा होता है, ये प्रोपोर्शन तगड़ा होता है, ये बोन भी स्ट्रांग होती है यहाँ की। और फीमेल में थाई वाला रीजन, पेल्विक रीजन के नीचे का, कमर के निचले हिस्से का, ये देर में जलेगा। डेड बॉडी जलाएँगे तो कितना बेकार डिस्कशन कर रहे हैं हम लोग। लेकिन गाँव में अक्सर जब डेड बॉडी जला के आते हैं तो कहते हैं ना कि महिला का शरीर है, थोड़ा सा टाइम लगा है, और पुरुष के शरीर में शोल्डर देर में जलता है, है ना। आखिर में हम सबको जलना ही तो है, मिट्टी में ही मिलेंगे। तब अभी कर लो जितना नक्शेबाजी करनी हो। हम्म। हाँ, कहाँ पे थे भाई? लाइफ स्पैन पूछा, कोई मतलब ही नहीं, आरबीसी का सब हो चुका है। Which one of the following blood cell is involve in antibody production, ये बीटा लिम्फोसाइट होती है, ठीक है। Which blood corpuscle is largest in diameter, ये मोनोसाइट होती है, यही आगे चलकर मैक्रोफेज बनती है। मैक्रो माने बड़े आकार की, इसीलिए इसको मैक्रो पोलिसमैन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? क्योंकि ये घुमक्कड़ कोशिका होती, गश्त लगाती है पूरे शरीर में, मोनोसाइट्स, और ये लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी होती, बड़े आकार की होती है। कह रहे हैं कि एंटीबॉडी फॉर्मेशन किसका फंक्शन है, तो लिम्फोसाइट्स का है। Agranulocytes responsible for immune response of the body are, जो ए ग्रेनुलोसाइट्स होती हैं। अब आपको मालूम है कि इसमें लिम्फोसाइट्स ही होंगी, ठीक। बाकी तीन दी गई हैं जो ग्रेनुलोसाइट्स होती हैं, बेसोफिल, इओसिनोफिल और न्यूट्रोफिल। ये ग्रेनुलोसाइट और ए ग्रेनुलोसाइट में डिफरेंस जान रहे हैं ना। अगला कह रहे हैं मार्क the odd one, इनमें से जो भिन्न है, monocyte, eosinophil, neutrophil, baso, monocyte. Granulocyte नहीं है ये, नॉन ग्रेनुलोसाइट है। Which is the most abundant among the W B Cs of human blood, neutrophil, पैंसठ परसेंट होती हैं। Formation of platelet is known as thrombopoiesis कहते हैं। क्या कहते हैं? प्लेटलेट का बनना, प्लेटलेट का एक नाम थ्रोम्बोसाइट भी है, अब इसका बनना थ्रोम्बोपोएसिस कहलाएगा, ठीक है। Which type of tissue forms the framework of the external ear, ear pinna की बात कर रहा है, इसकी इलास्टिक कार्टिलेज होता है, ठीक है। क्या होता है? Elastic cartilage, yellow elastic cartilage होता है।
निम्न में से कौन कार्टिलेज, क्या नाम है, कौन कनेक्टिव टिश्यू नहीं है? Bone, cartilage, blood, muscle. Muscle muscular tissue है, ये कहाँ कनेक्टिव टिश्यू है? कहते हैं कि मसल सेल्स आर कॉल्ड है, जिनको मायोफाइब्रिल भी कहते हैं या मसल फाइबर भी कहते हैं। मसल सेल के कितने नाम? Muscle cells also known as muscle fibre और मायोफाइब्रिल भी कहते हैं इसको, ये नाम होता है इसका। नेक्स्ट, अगला question, the cytoplasm of muscle fibre is known as, इसको सार्कोप्लाज्म कहते हैं, ठीक है, लिखा चुके हैं सब, है नोट्स में है हमारे। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहे हैं कि certain tissue in the body like muscles are more active than other. जैसे मसल मस्कुलर टिश्यू है हमारे शरीर में, अन्य से ज्यादा एक्टिव है। Which organelles are expected to be more numerous in cell of such tissue. तो जिसमें एक्टिविटी ज्यादा, मतलब वहां एटीपी प्रोडक्शन ज्यादा हो रहा, तो माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा होगा, तो माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगा। Question number 96, in a vertebrate which germ layer forms the skeletal muscle. आपको पता है कि मसल जितनी भी होती मीजोडर्म होती हैं सब। In which of the following fibres nodes and internodes are absent? Medullated nerve fibre, non medullated nerve fibre, both A and B and none of the above. In which of the following fibres nodes and internodes are absent? ये नॉन मेडुलेटेड फाइबर्स होंगे जिसमें माइलिन फाइबर नहीं होता, माइलिन शीथ नहीं होता, ये है ना। अगर इसमें माइलिन नहीं बन रहा है तो नोड ऑफ रेनवियर बनेगा ही नहीं, और दो नोड ऑफ रेनवियर के बीच इंटरनोड होता है, तो जब माइलिन है ही नहीं तो कैसा नोड इंटरनोड। और अगर माइलिन है तो देखिए यहां पर नोड बन गया, ये कौन है? ये नोड है। तो ये कौन है? तो ये इंटरनोड है। दो नोड के बीच इंटरनोड होता है, और जहां माइलिन शीथ नहीं होती वो नोड होता है, है कि नहीं? इस प्रकार निकालते हैं। और लास्ट क्वेश्चन है कि nerve fibres differ from the muscle fibre in having dendrite, sarcolemma, myofibril and striations. Nerve fibre differ from muscle fibre किस मामले में? तो कह रहे हैं कि nerve fibre differ from muscle fibre in having, क्या चीज होता है इसमें जो उसके डिफरेंट है? Dendrites, sarcolemma, myofibril and striation, ये डेंड्राइट्स होते हैं, बाकी तीन मसल में होते हैं और ये नर्व में होता है। ठीक, 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, 50 क्वेश्चन का कोटा कंप्लीट कर दिया मैंने, राइट। ऐसे 50-50 क्वेश्चन रोज देखना है, ठीक है, तो एक महीने में 1500 क्वेश्चन हो जाएंगे।